दोस्तों, अभिषेक और Aishwarya Rai के रिश्ते में दरार आने की अफवाह फिर से सुर्खियों में है। क्या अभिषेक और ऐश्वर्या के रिश्ते में सब कुछ नहीं है ठीक ठाक, और क्या सच में डिवोर्स लेकर हो जाएंगे अलग? आखिर क्यों सोशल मीडिया पर पूछे जा रहे हैं अभिषेक और ऐश के रिश्ते को लेकर तीखे सवाल? और दोस्तों, ये बात कितनी असली है या कितनी अफवाह, इस वीडियो में हम आपको बताने वाले हैं। तो दोस्तों, Abhishek Bachchan और Aishwarya Rai की गिनती बॉलीवुड इंडस्ट्री के पसंदीदा जोड़े में होती है। और दोस्तों, हम आपको बता दें कि इन दोनों को लेकर जो बात हो रही है कि अभि और ऐश अलग हो रहे हैं या डिवोर्स लेकर अलग हो जाएंगे, तो दोस्तों आपको बता दें कि ऐसा कुछ नहीं है, ये सिर्फ एक अफवाह है और इनके रिश्ते में कुछ नहीं है दरार। और दोस्तों, आपको ये बता दें कि ये अफवाह तब से शुरू हो गई जब Aishwarya Rai Nita Mukesh Ambani cultural centre event में अपनी बेटी आराध्या के साथ अकेली पहुंची और नीता मुकेश अंबानी का ये इवेंट तीन दिन तक चला, जिसके चलते तीनों इवेंट में Aishwarya Rai अपनी बेटी आराध्या के साथ अकेली पहुंची। और इतना ही नहीं, बीते दिनों अनंत अंबानी और राधिका मर्चेंट की सगाई हुई थी, तब भी ऐश्वर्या अभिषेक के बिना बेटी आराध्या के साथ ही पार्टी में पहुंची थी। और ये बात लोगों के मन में खटक गया है और लोगों ने तरह तरह के सवाल पूछना शुरू कर दिया है। और कुछ लोग तो जूनियर बच्चन और मिसेस बच्चन के बीच सब कुछ ठीक ना होने का दावा कर रहे हैं, तो कुछ लोगों ने इनका तलाक होने तक का अंदाज़ा लगा लिया है। और एक यूज़र ने ऐश्वर्या और अभिषेक के बिना देख सवाल किया है कि क्यों ऐश के हस्बैंड उनके साथ नहीं आते हैं। लेकिन लोग कुछ भी कहें, क्योंकि जूनियर के अंदाजे से सच बिल्कुल उल्टा है, क्योंकि ऐश्वर्या और अभिषेक के बीच ना खटपट है और ना ही इनके रिश्ते में दरार है। और सारे कपल हर जगह साथ ही नहीं जाते, कभी अकेले भी जा सकते हैं, इसीलिए झूठी अफवाह फैलाना बंद करें। और ये कपल इंडस्ट्री का सबसे पसंदीदा कपल है। तो दोस्तों, आपकी क्या राय है इनके बारे में, हमें कमेंट करके ज़रूर बताएं। और अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो लाइक और सब्सक्राइब ज़रूर कर दें ताकि आपको आने वाली ऐसे ही लेटेस्ट अपडेट मिलती रहे।